किडनी क्या है, इसके फंक्शंस क्या होते हैं?
जैसे कि किडनी हमारे शरीर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। वैसे तो शरीर की बहुत सारी प्रक्रिया किडनी से कंट्रोल होती है, जैसे कि हमारे शरीर का रक्तदाब, ब्लड प्रेशर जिसको बोलते हैं, शरीर में जो रक्त बनता है जैसे हीमोग्लोबिन, उसका भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा कंट्रोल किडनी से आता है। बट सबसे महत्वपूर्ण बताएंगे तो शरीर में जो भी टॉक्सिन्स तैयार होते हैं, शरीर का जो वाटर बैलेंस होता है, शरीर के जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, उस पर कंट्रोल रखना ये किडनी का एक महत्वपूर्ण काम है। और शरीर को अच्छे चलने के लिए किडनी का अच्छा चलना बहुत ही ज़रूरी है।
कैंसर और Kidney Cancer क्या होता है?
So before coming to kidney cancer और renal cancer, let me explain you कि कैंसर क्या होता है। कैंसर uh, एक शरीर की पेशी में होने वाला ही uh, रोग है। जब शरीर की, हमारे शरीर की बॉडी के जो सेल्स बोलते हैं और पेशी बोलते हैं, उस पर नियंत्रण चला जाता है, तो दैट सेल स्टार्ट प्रोलिफरेटिंग, उनका जो विभाजन है वो शरीर के कंट्रोल के बाहर चला जा रहा चला जाता है, and then there forms a tumour. So ये बेसिक कैंसर बनने का कारण है, जिसमें शरीर का कंट्रोल, जो दो प्रकार के जीन्स जैसे हमारे बॉडी में है, ट्यूमर सप्रेसर जीन जिसका ट्यूमर पे कंट्रोल है, और दूसरा आता है प्रोटो ऑन्कोजीन्स जो सेल्स को ट्यूमर की तरफ बढ़ावा देता है। इन दोनों में जब बैलेंस चला जाता है, जबकि कैंसर को बढ़ावा देने वाले जीन्स ज़्यादा हो जाते हैं और कैंसर को कंट्रोल करने वाले जीन्स का कंट्रोल कम हो जाता है। इस सब के कारण बहुत सारे हैं, हम एक एक कारण पे बाद में डिस्कशन करेंगे। बट इसका जो इम्बैलेंस होता है और बॉडी की जो रोग प्रतिकारक शक्ति, इम्यून सिस्टम जब डाउन हो जाती है, तो ये किसी भी प्रकार का कैंसर की शुरुआत होती है। Now same thing applies to kidneys. So kidney की जो सेल्स है उनका जब डिवीजन, जिनका जो डिवीजन रेप्लिकेशन शरीर के कंट्रोल से बाहर चला जाता है, तो ये Kidney Cancer की शुरुआत होती है।
भारत में हर साल Kidney Cancer के कितने केसेस डायग्नोस होते हैं?
कंपेयर टू अदर कैंसर, जैसे कि ओरल कैंसर है, लंग कैंसर है, ब्रेस्ट कैंसर है, सर्वाइकल कैंसर है जो लेडीज़ के, इनके कंपैरिजन में Kidney Cancer का इंसिडेंस रिलेटिवली कम है। अगेन जो विकसित देश है जैसे कि अमेरिका और यूरोप, इनका जो इंसिडेंस है वो हमसे दस से ज़्यादा गुना ज़्यादा है। उतनी मात्रा में हम Kidney Cancer हमारे यहाँ ज़्यादा कॉमन नहीं है। बट हमारा जो पॉपुलेशन इतना बेस इतना बड़ा है, सौ करोड़ से ज़्यादा हमारी जो पॉपुलेशन है, उसके कंपैरिजन करेंगे तो हमारे हमारे देश में हर साल दस हज़ार से ज़्यादा नए Kidney Cancer के मरीज़, नए मरीज़ ऐड होते जा रहे हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, कि ये सब जो पॉपुलेशन है उनको because of awareness, lack of awareness and financial problems, ये सभी पॉपुलेशन को जो स्टैंडर्ड ऑफ केयर जो बोलते हैं, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की दवाइयाँ और सर्जरीज अवेलेबल नहीं हो पाती है, इसलिए जो कंपैरेटिव जो डेथ्स हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। Suppose there are more than ten thousand cancer kidney के मरीज़ नए अगर आते हैं तो 6000 से ज़्यादा मरीजों की डेथ होती है हर साल। So you can see more than fifty percent of the patients are dying in a year because of kidney cancer.
Kidney cancer के साइंस और सिम्टम्स क्या है?
जैसे कि मैंने बताया, इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो भी कैंसर शरीर के बाहर के अवयवों से आता है उसको अर्ली स्टेजेस में पिकअप करना, जैसे कि ब्रेस्ट कैंसर है, मुंह का कैंसर है, उसको अर्ली स्टेजेस में पिकअप करना चाहता है। बट किडनी जो कि शरीर के अंदर का भाग है, तो कैंसर डिटेक्शन जब भी होता है, अनफॉर्चुनेटली ज़्यादा मात्रा में ये जब एडवांस स्टेज में जाता है तभी होता है। फिर भी इसके कुछ साइंस अर्ली स्टेज में पिकअप किए जा सकते हैं। जैसे कि एक महत्वपूर्ण साइन है कि यूरिन जो होता है, जो मूत्र जो रहता है उसके कलर में चेंजेस, रेड कलर का यूरिन अगर होता है तो it is a sign of RBCs, जो रेड ब्लड सेल्स यूरिन में जाने का एक साइन है। So it can be one of the early signs of renal cell carcinoma. So इस पे ध्यान देना जरूरी है। हो सकता है वो कुछ इन्फेक्शन से ही हो, ना कि हमेशा कैंसर की, बट इसको निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। तो रेड कलर यूरिन को कभी भी निगलेक्ट नहीं करना चाहिए जबकि आप किसी मेडिसिन पे नहीं हो और आपके यूरिन का कलर चेंज हो गया हो, रेड हो गया हो पर्टिकुलरली। अनदर सिम्टम्स की आप किडनी जो है शरीर की इस हिस्से में रहता है, पीछे की साइड में, लंबार एरिया जिसको बोलते हैं, वहाँ पे अगर पेन होता है, वहाँ पे कोई स्वेलिंग या लंप की संभावना होती है, लग, कुछ अलग फीलिंग आता है, तो इमीडिएटली Doctor को जाके, कंसर्न Doctor जो स्पेशलिस्ट है किडनी के या फिर रिलेटेड टू कैंसर है, उनका एक ओपिनियन लेना बहुत ज़रूरी होता है। आपको डाउट है तो हेल्थ केयर जो केयर गिवर्स है उनके पास सही टाइम में जाने से Kidney Cancer पहली स्टेज या दूसरी स्टेज में पिकअप कर सकते हैं। तो ये अर्ली साइंस है। इसके अलावा शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी की वजह से थकान होना, भूख कम लगना, वेट लॉस होना, फीवर आना जिसका कुछ रीज़न नहीं है, तो ये सब लक्षण हो सकते हैं किसी भी कैंसर के, मेनली Kidney Cancer के। सो ऐसे अगर लक्षण आते हैं तो जो कंसर्न Doctor है उस स्पेशलिटी के, यूरोलॉजिस्ट या यूरोसर्जन या मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट, उनको जाके एक इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर तरीके से करना बहुत ही ज़रूरी होता है, जो कि Kidney Cancer अर्ली स्टेज में डिटेक्ट करने के लिए हेल्प कर सकता है।
Kidney Cancer के रिस्क फैक्टर्स क्या है?
कोई भी कैंसर किसी एक रीज़न से नहीं होता है, एक्सेप्ट लंग कैंसर और ओरल कैंसर जिसमें directly tobacco is important reason.
बट इसमें Kidney Cancer के कॉजेस में, मतलब इटियोलॉजी में जो कारण है उसमें महत्वपूर्ण कारण जो हम अवॉइड कर सकते हैं, जिनको प्रिवेंट कर सकते हैं, उसमें सबसे नंबर वन कारण आता है जो smoking, tobacco smoking. It is a very very important risk factor for kidney cancer. So इसको हम अवॉइड कर सकते हैं, टोटली अवॉइड कर सकते हैं। Apart from smoking there are various reasons, multifactorial cause है, तो इसमें जेनेटिक्स भी कुछ हद तक काम करते हैं, जिसमें आपको फैमिली हिस्ट्री है, जो लॉन्ग टर्म हाइपरटेंशन बीपी के पेशेंट रहते हैं उसमें भी हो सकता है। मतलब ये नहीं है कि हर बीपी के पेशेंट को कैंसर होगा, but it is one of the important reason. Family में कोई हिस्ट्री है, जेनेटिक रिस्क फैक्टर्स है, sometime obesity, morbid obesity, sedentary, जैसे शहरों में सेडेंटरी लाइफस्टाइल, एक जगह बैठ के काम करना, हम जो चीज़ें खा रहे हैं उसमें that also causes a lot of sedentary lifestyle, obesity, ये एक इम्पॉर्टेंट रीज़न है for causing kidney cancer as well as other type of cancer also. So smoking, obesity, sedentary lifestyle, lack of exercise, alcohol, family history. Uh, kidney cancer पुरुषों में ज़्यादा मात्रा में होता है। So kidney cancer is a multifactorial disease and there are some preventable factors like smoking, alcohol, obesity, which we can control and definitely we can keep, uh, the kidney cancer away from us.
Kidney cancer की क्या कोई स्टेजेस होती है?
Kidney cancer की कोई भी कैंसर, सॉलिड ट्यूमर का जो कैंसर, सॉलिड ऑर्गन का जो भी कैंसर रहता है, जैसे कि किडनी का कैंसर, उसके स्टेजेस रहते हैं, early stage, locally advance stage and metastatic stage. So जब ये लिमिटेड टू किडनी रहता है, सो इसको बोलते हैं हम लिमिटेड टू किडनी, जो अर्ली Kidney Cancer. किडनी के बाजू के अवयव में अगर किडनी से शुरुआत होने वाला ट्यूमर फैल जाता है, जैसे कि बाजू वाले ग्लैंड्स रहते हैं या लिम्फ नोड रहते हैं, उसको लोकली एडवांस बोलते हैं। और अगर यही ट्यूमर किडनी से बाहर निकल के कहीं और फैल जाता है, दूसरे ऑर्गन्स में फैल जाता है, दूर के लिम्फ नोड्स में फैल जाता है, तो उसको मेटास्टैटिक डिसीज बोलते हैं। ये stages of kidney cancer are very important. जब भी हम पेशेंट, किडनी का नया पेशेंट देखते हैं तो उसको स्टेजिंग करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंगली Kidney Cancer का ट्रीटमेंट डिसाइड होता है। और अर्ली स्टेजेस में जो हम ट्रीटमेंट करते हो, द इंटेंट ऑफ ट्रीटमेंट, हमारा लक्ष्य ये रहता है कि पूरी तरह से क्योर करना है पेशेंट को। यस, तो cure is possible in kidney cancer when it is detected in early stages, maybe stage one two three. जैसे कि अगर पेशेंट हमारे क्यूरेटिव स्टेज में, अर्ली स्टेज में हम डिटेक्ट करते हैं, तो उसका ट्रीटमेंट होता है सर्जरी। उस ट्यूमर को अगर किडनी के यहाँ से निकाला जाए तो ये पेशेंट को कुछ हद तक हम कंप्लीटली क्योर कर सकते हैं। That always depends whether patient stage one में है, टू में है या थ्री में है।
Kidney Cancer को आप डायग्नोस कैसे करेंगे?
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर मैंने जो पहले लक्षण बताए हैं, अगर ऐसे लक्षण आते हैं और Kidney Cancer का सस्पिशियस होता है based on primary imaging such as ultrasound, जो फैमिली फिजिशियन अगर अल्ट्रासाउंड करते हैं और अगर कुछ भी सस्पिशन होता है कि किडनी में कोई ट्यूमर है, मास है, तो प्रॉपर Doctor के पास जाके इलाज लेना ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। जो भी कैंसर में ट्रेंड है, सर्जन हो या मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हो या रेडिएशन, ये तीन प्रकार की स्पेशलिटीज़ है जो Kidney Cancer की ट्रीटमेंट करते हैं। इसमें अर्ली स्टेजेस में सर्जरी का रोल है, जैसे मैंने बताया। So urosurgeon, obviously urosurgeon specially those who are trained in treating kidney cancer, that is very important, because tumour का साइज कितना है, ट्यूमर कितना फैला है, इस पे जो भी सर्जरी प्लान करते हैं वो डिसाइड होती है। सो सपोज ट्यूमर अगर छोटा है तो किडनी का थोड़ा सा पार्ट निकाल के वो क्योर किया जा सकता है, उसको बोलते हैं नेफ्रॉन स्पेयरिंग सर्जरी। सो जैसे मैंने बताया किडनी ये महत्वपूर्ण अंग है, तो समटाइम अगर ट्यूमर छोटा है तो आप किडनी को बचा भी सकते हो, हाफ ऑफ अगर tumour limited to one pole of the kidney है तो। अगर ये संभव नहीं है, बहुत सारे ट्यूमर एक किडनी में है और किडनी का मास जो ट्यूमर है बहुत बड़ा है, then you have to go for radical nephrectomy, whole kidney आपको निकालना पड़ता है जो अफेक्टेड किडनी है। बिकॉज, uh, जैसे कि अदर किडनी अगर नॉर्मल है तो patient can lead a normal life with single kidney. So depends, जो भी ट्यूमर कितने बड़ा है, कौन से स्टेज में है, उससे डिसाइड होता है कौन से टाइप की सर्जरी करें, whether it requires total nephrectomy, जिसको हम रेडिकल नेफ्रेक्टॉमी बोलते हैं, और पार्शियल नेफ्रेक्टॉमी और नेफ्रॉन स्पेयरिंग सर्जरी। ये हो गया curative aspect. So when we are talking about early stages, surgery is the curative and that should be done by a properly trained cancer surgeon, urosurgeon. जैसे इसके बाद के जो स्टेजेस आते हैं, जब आप सर्जरी नहीं कर पाते हो क्यूरेटिव सर्जरी, और जब ये बीमारी जब शरीर के अन्य विभिन्न अंगों में फैल जाती है, उसको बोलते हैं मेटास्टैटिक स्टेज। इसमें जो इंटेंट ऑफ ट्रीटमेंट हम जो बोलते हैं उसको बोलते हैं पैलिएटिव थेरेपी। इसमें भी अगर ये ट्यूमर किडनी में बैठा हुआ आपको अगर प्रॉब्लम कर रहा है, उसमें भी सर्जरी का रोल आता है। So that mass is very big, वहाँ से ब्लीडिंग होकर आपको रिकरेंट एनीमिया हो रहा है, तो भी उस ट्यूमर को निकालने से समटाइम पेशेंट को बेनिफिट मिलता है, पेशेंट्स के कंप्लेंट जो है सिम्टम्स में है कंट्रोल पाया जा सकता है। बट इसके बाद के जो स्टेजेस आते हैं जिसको हम बोलते हैं सिस्टमिक थेरेपी, ये फैले हुए कैंसर को कंट्रोल करना कैसा है, इसके लिए मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट का रोल बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे कि कैंसर जब फैलता है that can spread to other kidney, from to other lung, जो फुफ्फुस बोलते हैं, लिवर में जा सकता है, ब्रेन में जा सकता है, बोन में जा सकता है। तो इसकी वजह से पेशेंट को बहुत सारे प्रकार के लक्षण हो सकते हैं। उसके लिए जो थेरेपी आता है उसको बोलते हैं सिस्टमिक थेरेपी, जो कि मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट के यहाँ पे होता है। वो थेरेपी के हम विभिन्न अंग देख लेंगे एक one by one.
Kidney cancer में इलाज के लिए कौन से विकल्प मौजूद है?
जैसे कि आपने विस्तारित प्रकार से देखा कि जैसे एक सर्जरी एक महत्वपूर्ण पार्ट है, वैसे ही सिस्टमिक थेरेपी जो बोलते हैं, लास्ट टू डिकेड्स में, दो दशकों में Kidney Cancer में बहुत बड़ा साइंटिफिक रिसर्च हुआ है और 1990 के बाद there are various treatment options are available to us.
अनफॉर्चुनेटली लोगों में इतना अवेयरनेस नहीं है। जैसे कि 1990 में इम्यूनोथेरेपी आया, interferons, interleukins, high dose interleukins, these were the only therapy available in nineties. उसके बाद 2000 में एक मेजर रिवॉल्यूशन आया, बेवासिजुमैब, जो स्पेशल टारगेट्स रहते हैं बॉडी ट्यूमर्स में, जिस पे ये सेल्स अपने ही हिसाब से प्रोलिफरेट होते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं। So these are called as targeted therapy. You go and hit the particular target so that you control the uncontrolled proliferation of tumor cells. So Avastin, bevacizumab करके एक दवाई 2000 के करीबन 2004 में अप्रूव्ड हो गई। उसके बाद सब्सिक्वेंटली वन बाय वन ऐसे बहुत सारी दवाई आए हैं जिनको हम टारगेटेड थेरेपी बोलते हैं। These are some of these drugs are taken orally only once or two times in a day. And latestly again there is a revolution in immunotherapy. जैसे कि हम बोलते हैं कि ट्यूमर्स क्यों होते हैं, क्योंकि हमारी जो बॉडी की जो इम्यून सिस्टम है, जो रोग प्रतिकारक शक्ति है, वो जब कम पड़ जाती है तो ये सेल्स अपने हिसाब से मल्टीप्लाई होते हैं। अगर हम हमारे शरीर की रोग प्रतिकारक शक्ति, इम्यून सिस्टम, ये ट्यूमर के अगेंस्ट अगर बिल्टअप करते हैं, अगर अच्छे से वहाँ पे ट्यूमर के जगह हम ये इम्यून सिस्टम को ज़्यादा से बढ़ावा देते हैं, तो ये कैंसर के सेल्स को कंट्रोल कर पाना अब पॉसिबल हो रहा है। और लास्ट तीन चार साल में ये बहुत बड़ा एक रिसर्च बाहर आया है immunotherapy. So kidney cancer is one of the important cancer where we are offering immunotherapy also. So that is the latest advance which happened in uh, kidney cancer. Obviously ये ट्रीटमेंट थोड़े से महंगे होने की वजह से हमारे आम जनता को अभी तक अवेलेबल नहीं है, बट जैसे ही maybe in near future ये it will be available to the masses and yes we can control with all this available treatment the kidney cancer to better extent.
आप Kidney Cancer को लेकर व्यूअर्स को क्या संदेश देना चाहेंगे?
Uh, सबसे इम्पॉर्टेंट मैसेज मेरा ये रह, रहेगा कि नाउ डेज हर प्रकार का कैंसर बढ़ता जा रहा है। इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारी जो जीवन शैली बदलती जा रही है, जैसे कि एनवायरमेंटल चेंजेस आ रहे हैं, हमारे खाने की डाइट में चेंजेस आ रहे हैं, हमारे लिविंग स्टाइल में बदलाव आ रहे हैं। So cancer is a multifactorial disease, but yes उसमें कुछ ऐसे फैक्टर हैं जिसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। हम क्या खाते हैं, हम कैसे एक्सरसाइज करते हैं, हम हमारे शरीर को कैसे रखते हैं, इन चीज़ों पे अगर हम ध्यान दें तो हर प्रकार के कैंसर से फाइट करना पॉसिबल है टू सर्टन एक्सटेंट। जो चीज़ें मॉडिफाई नहीं कर सकते वो बाजू में रह जाएगी, जो आपकी फैमिली हिस्ट्री है, जेनेटिक फैक्टर्स है। But yes there are some modifiable factors, जैसे मैंने बताया डाइट है, आप रेगुलर एक्सरसाइज कर सकते हो, आप you be away from smoking and alcohol. ये चीज़ें अगर हम कंट्रोल कर सकते हैं तो कुछ हद तक हम कैंसर पे कंट्रोल पा सकते हैं। रही बात आपको कैंसर डायग्नोस होने के बाद, जैसे मैंने बताया कैंसर डायग्नोस होने के बाद भी कुछ मात्रा में पेशेंट को 100% क्योर, कुछ मात्रा में there is a 100% cure in early stages of cancers, even in renal cancers.
और अगर ये फैल भी जाता है, there are therapies which can control your cancer, but going to a right doctor, जैसे कि मैंने बताया कि कैंसर के जो सर्जन्स हैं उसको ऑन्को सर्जन बोलते हैं, कैंसर की सिस्टमिक थेरेपी जो देते हैं उनको मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट बोलते हैं, और जो रेडिएशन देते हैं उनको रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट बोलते हैं। ये Doctor के पास सही स्टेज में जाना is very very important to achieve cure and to achieve longevity of for a cancer patients.